तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपेश और मैं आपका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel become doctor पर। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं Hyperthyroidism और hypothyroidism की वजह से होने वाले सिम्टम। मतलब यदि किसी पेशेंट को Hyperthyroidism है, मतलब थायराइड हार्मोन की मात्रा उसकी बॉडी में ज़्यादा हो गई है, तो उसको कौन-कौन से सिम्टम्स दिखेंगे, मतलब क्या-क्या लक्षण देखने को मिल सकते हैं हमको उसकी बॉडी के अंदर। और hypothyroidism मतलब थायराइड हार्मोन की मात्रा कम हो गई है तो क्या-क्या लक्षण हमको देखने को मिल सकते हैं। तो मैं शुरू करता हूँ Hyperthyroidism से। तो हम दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या लक्षण हमको देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Hyperthyroidism के अंदर, या फिर हम दोनों को डिफ्रेंशिएट करके भी स्टडी कर सकते हैं कि हाइपर का और hypothyroidism का। तो सबसे पहले Hyperthyroidism, जो पेशेंट Hyperthyroidism वाले होंगे उनके थिन हेयर होंगे, मतलब उनके पतले बाल हो जाएंगे, और जो hypothyroidism वाले होंगे उनके उनके थिक हेयर होंगे और अनमैनेजेबल होंगे। मतलब जो Hyperthyroidism वाले होंगे उनके पतले हेयर होंगे और hypothyroidism वालों के मोटे हेयर होंगे और बिगड़े हुए होंगे, मतलब उनको मैनेज नहीं कर पाएंगे। सेकंड पॉइंट डिस्कस करते हैं Hyperthyroidism के अंदर एनएक्साइटी और hypothyroidism के अंदर डिप्रेशन। मतलब जिसके hypothyroidism होगा उसको एनएक्साइटी की कंडीशन होगी, और जो hypothyroidism वाला होगा वो डिप्रेस डिप्रेस सा होगा, ठीक है। फिर उसके बाद हम डिस्कस करते हैं थर्ड पॉइंट। तो थर्ड पॉइंट के अंदर Hyperthyroidism वाला बहुत कम नींद आएगी, मतलब उसको इंसोम्निया हो जाएगा, वो बहुत कम सो पाएगा, और hypothyroidism वाला बहुत सो सकता है, उसको बहुत नींद आएगी। जो Hyperthyroidism वाला होगा फोर्थ पॉइंट, वो बहुत ज़्यादा बातें करेगा, मतलब बहुत ज़्यादा टॉकेटिव होगा, और जो hypothyroidism वाला होगा वो बहुत कम बातें करेगा, क्योंकि उसका ब्रेन डिप्रेस्ड होगा, उसको साइकोमोटर प्रॉब्लम हो जाएगी hypothyroidism की वजह से, इस वजह से वो बातें बहुत कम करेगा। फिफ्थ पॉइंट हम डिस्कस करते हैं, तो जो टेंडन का रिफ्लेक्स है वो Hyperthyroidism में ज़्यादा होगा और hypothyroidism में टेंडन का रिफ्लेक्स धीरे या स्लो होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं Hyperthyroidism के सिक्स्थ पॉइंट के बारे में। तो इसके अंदर जो ग्रेव्स डिजीज़ हो जाती है तो उसके अंदर एक्सोप्थैलोमस हो जाएगा या फिर लिड लैग हो जाएगा। मतलब जो Hyperthyroidism के अंदर क्या होगा, जो पेशेंट होंगे उनकी जो आईलिड होगी वो उनकी आंखों के मूवमेंट को फॉलो नहीं कर पाएंगी, मतलब उनकी आंखें नीचे चली जाएंगी और जो आईलिड है उसको फॉलो नहीं करेगी। वहीं hypothyroidism के अंदर क्या होगा, आंखों के नीचे पफीनेस आ जाएगी, ठीक है। फिर उसके बाद Hyperthyroidism के सेवेंथ पॉइंट में हम डिस्कस करते हैं। तो Hyperthyroidism की वजह से क्या होगा, यदि आपका Hyperthyroidism ज़्यादा होगा तो बॉडी की बेसल मेटाबॉलिक रेट बढ़ जाएगी और उसकी वजह से हीट डेवलप हो जाएगी बॉडी के अंदर। तो इसकी वजह से क्या होगा, जो पेशेंट की बॉडी होगी वो वार्म होगी, मतलब गर्म होगी और पसीने वाली होगी, मतलब स्वेटी स्किन होगी, जो स्किन होगी वो स्वेटी होगी और गर्म होगी। और वहीं hypothyroidism के अंदर क्या होगा, लो बेसल मेटाबॉलिक रेट होगी, इसी वजह से उनकी स्किन ठंडी होगी, थिक होगी, मतलब मोटी होगी और स्केली होगी, सूखी स्किन होगी, ठीक है। फिर उसके बाद हम एट्थ पॉइंट के बारे में डिस्कस करते हैं। तो Hyperthyroidism वाले पीपल हीट को टॉलरेट नहीं कर सकते, मतलब वो गर्म एनवायरनमेंट में टॉलरेट नहीं कर सकते, रह नहीं सकते। क्यों? क्योंकि उनकी बेसल मेटाबॉलिक रेट बहुत ज़्यादा होगी। और वहीं जो hypothyroidism वाले पेशेंट होंगे वो कोल्ड के अंदर नहीं रह सकते, मतलब वो इंटॉलरेंट होंगे कोल्ड से, क्योंकि उनकी बेसल मेटाबॉलिक रेट कम होगी। फिर जो अगला पॉइंट हम डिस्कस करने वाले हैं वो डिस्कस करने वाले हैं कि जो Hyperthyroidism जो पेशेंट होंगे उनकी जो आवाज़ होगी वो एनेक्शियस होगी, मतलब उनकी आवाज़ में थोड़ी एनेक्शियस ही एनेक्शियस होंगे, मतलब जैसा मैंने आप लोगों को बताया था। और जो hypothyroidism वाले होंगे उनकी डिप्रेस्ड आवाज़ होगी, मतलब वो डिप्रेस डिप्रेस होंगे, धीरे धीरे बोलेंगे। और वहीं Hyperthyroidism वाले एनेक्शियस होंगे। अब हम टेंथ पॉइंट डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट। तो इसके अंदर क्या होगा, अगर Hyperthyroidism है तो इसके अंदर क्या होगा, आपकी ऑक्सीजन की मात्रा लेने की कैपेसिटी बढ़ जाएगी और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने की कैपेसिटी बढ़ जाएगी, मोर रेस्पिरेशन होगा मतलब। और वहीं hypothyroidism में दोनों कंडीशन डिक्रीज हो जाएंगी। क्या हो जाएगा, आपकी रेस्पिरेशन की जो कंडीशन है, मतलब ऑक्सीजन का जो आप लोगे वो ऑक्सीजन कम ले पाओगे और ऑक्सी कार्बन डाइऑक्साइड भी कम छोड़ोगे। फिर उसके बाद हम अगली कंडीशन डिस्कस करते हैं। जब Hyperthyroidism होगा तो वो पेशेंट के अंदर क्या होगा, मोटिलिटी इंक्रीज हो जाएगी, किसके अंदर, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के अंदर, इसकी वजह से डायरिया की कंडीशन आ जाएगी। और वहीं hypothyroidism वाले पेशेंट के अंदर जीआईटी की मोटिलिटी कम होगी, इस वजह से कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा। अगला पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो अगले पॉइंट के अंदर क्या है, जो हाइपरथायरॉयड पेशेंट होंगे उनका जो डायनामिक सिस्टम है, मतलब ब्लड रेगुलेटरी सिस्टम है, वो हाइपर होगा, मतलब ज़्यादा होगा, उनकी कार्डियक आउटपुट ज़्यादा होगी, स्ट्रोक वॉल्यूम ज़्यादा होगी और हार्ट बीट रेट भी ज़्यादा होगी। और वहीं hypothyroidism के लिए ये बिल्कुल अपोजिट रहेगा, उनकी कार्डियक आउटपुट भी कम होगी, उनकी स्ट्रोक वॉल्यूम भी कम होगी, हार्ट बीट रेट भी कम होगी। अब जो डिजीज़ होंगे दोनों में वो क्या होंगे, दोनों में जो कॉमन डिजीज़ होगा वो हो सकता है कार्डियक फेलियर, मतलब Hyperthyroidism वाले पेशेंट के भी कार्डियक फेलियर हो सकता है और hypothyroidism के भी कार्डियक फेलियर हो सकता है। लेकिन जो Hyperthyroidism पेशेंट होंगे उनके टैकीअरिथमिया होगा, मतलब heart beat rate more than one twenty जा सकती है। और वहीं ब्रेडी अरिथमिया होगा hypothyroidism के लिए, मतलब हार्ट बीट रेट फोर्टी से ट्वेंटी तक भी जा सकती है। फिर उसके बाद अगला पॉइंट हम डिस्कस करते हैं तो वो है एलडीएल, मतलब लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन, मतलब कोलेस्ट्रॉल का डिपोजिशन। तो जो Hyperthyroidism पेशेंट होंगे उनके अंदर एलडीएल की मात्रा कम होगी तो एलडीएल डिपोजिशन कम होगा। और वहीं जो Hypothyroidism पेशेंट है जिनके अंदर थायराइड हार्मोन की कमी है, उनके अंदर एलडीएल की सफाई नहीं हो पाएगी, रिमूव नहीं हो पाएंगे, इस वजह से एलडीएल का डिपोजिशन ज़्यादा हो जाएगा और एलडीएल का डिपोजिशन ज़्यादा होने की वजह से उनको एथेरोस्क्लेरोसिस नाम की कंडीशन भी हो सकती है, जिसकी वजह से उनको आगे प्रॉब्लम भी हो सकती है हार्ट से रिलेटेड। ठीक है, आप लोगों को पता है एथेरोस्क्लेरोसिस क्या होता है। एथेरोस्क्लेरोसिस क्या होता है, आपकी मेन आर्टरी के अंदर है जो कोलेस्ट्रॉल का डिपोजिशन हो जाता है, इसकी वजह से ब्लड का फ्लो बहुत कम हो जाता है और वो आगे आपकी हार्ट फेलियर के अंदर रेस्पॉन्सिबल हो सकता है। अगला पॉइंट हम डिस्कस करते हैं वो है सिस्टोलिक प्रेशर। तो जो Hyperthyroidism होंगे उनके अंदर सिस्टोलिक प्रेशर ज़्यादा होगा और वहीं hypothyroidism के अंदर डायस्टोलिक प्रेशर कम होगा। सिस्टोलिक प्रेशर Hyperthyroidism में कार्डियक आउटपुट ज़्यादा होने की वजह से होगा। जैसा आप लोगों को पता है, मैंने बीपी वाले टॉपिक में डिस्कस किया था कि सिस्टोल डिपेंड होता है कार्डियक आउटपुट पे, और वहीं जो डायस्टोल है वो कम क्यों होगा, क्योंकि टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस कम हो जाएगा। फिर उसके बाद हम अब लास्ट पॉइंट डिस्कस करते हैं, वो है वुमेन से रिलेटेड, मेंस्ट्रुएशन से रिलेटेड। तो जो Hyperthyroidism वाली पेशेंट वुमेन होंगी उनके अंदर ओलिगोमेनोरिया की कंडीशन देखी जाएगी, मतलब लेस फ्रीक्वेंसी ऑफ ब्लीडिंग, बहुत कम फ्रीक्वेंसी ब्लीडिंग की देखी जाएगी। और वहीं जो hypothyroidism वाली वुमेन होंगी उनके अंदर मेनोरेजिया या फिर पॉलीमेनोरेजिया देखी जा सकती है, मतलब या तो बहुत ज़्यादा एक्सेसिव ब्लीडिंग होगी या फिर पॉलीमेनोरेजिया मतलब फ्रीक्वेंट ब्लीडिंग होती रहेगी। अब इन दोनों के अंदर जो कॉमन चीज़ ये है कि दोनों के अंदर आपको इनफर्टिलिटी कॉज हो सकती है, मतलब यदि आपको hypothyroidism हो या फिर Hyperthyroidism हो, दोनों आपको इनफर्टिलिटी कॉज कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको दोनों के लक्षण मैंने बहुत अच्छे से आप लोगों को समझा दिए सारे, एक एक क्या क्या कंडीशन हो जाती है जब hypothyroidism और हाइपोथायरा-, Hyperthyroidism की कंडीशन होती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया होगा, और यदि वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट करके आप अपना डाउट पूछ सकते हैं, और यदि वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट करके आप मुझे बता भी सकते हैं। बाकी मिलते हैं कोई नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, खुदा हाफिज़, बाय बाय।